चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा है वन अपॉन में ए प्लस का वन अपॉन में बी प्लस का वन अपॉन में सी प्लस का one by two is equal to sixteen by twenty three. यानी कि एग्जामिनर ने कहा है कि इन तीनों जो A plus B plus C इसका मान बताइए। तो एक तरीका तो ये है कि आप इसको इससे मल्टीप्लाई कीजिए, इसमें जोड़ दीजिए, इसको उल्टा कीजिए, फिर लास्ट में A plus B plus C something कुछ समीशन आएगा इसका, उसको या तो आपको फॉर्मूले में कन्वर्ट करना पड़ेगा या फिर कोई वैल्यू आपको एज्यूम करके रखनी पड़ेगी जो सिक्सटीन बाई ट्वेंटी थ्री के इक्विवेलेंट आ जाए, या फिर सिंपल सा है इस वाले, इस वाली जो वैल्यू को इस वाली फॉर्म में लाना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, इसी वाली वैल्यू को इस फॉर्म में लाने की कोशिश करेंगे और क्या करेंगे, जो नीचे वाली वैल्यू है उसको हम क्या करेंगे, डायरेक्ट डिवाइड करेंगे सिक्सटीन से। तो सिक्सटीन जाएगा मेरा वन पर, तो ये मेरे पास जाएगा सिक्सटीन, तो यहाँ माइनस करूँगा तो मेरे पास सेवन बचेगा, यानी कि ये वाली जो वैल्यू आएगी मेरी पहले, यानी कि ए की वैल्यू आएगी, यानी कि ये वाली वैल्यू मेरी ये आएगी। उसके बाद इस सेवन से आप सिक्सटीन को डिवाइड कर दीजिए, ये आएगा टू पर आपका, तो ये फोर्टीन आएगा, यानी कि यहाँ टू बचेगा। तो ये मेरी जो वैल्यू आएगी ये मेरे पास में इस बी की वैल्यू आएगी। इस टू से फिर आप इस सेवन को डिवाइड कर दीजिए तो seven three two three six, यानी कि रिमेनिंग वन बचेगा। तो ये जो वैल्यू आएगी मेरे पास में वो सी की वैल्यू आएगी। और एग्जामिनर ने मुझसे इन तीनों का सम पूछा है, तो इन तीनों का सम तो जाएगा आएगा सिक्स, यानी कि ऑप्शन बी इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।